दोस्तों इस वीडियो में Excel के वो सारे बेसिक टू एडवांस shortcuts आपको मिलने वाले हैं जो आपको बना देंगे Excel में सुपर फास्ट। अगर आप Excel बिगनर्स हो या फिर एडवांस यूजर हो और आप चाहते हो Excel में चैंपियंस की तरह सुपर फास्ट तरीके से काम करना, तो ये shortcuts आप जरूर देखिए दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए। और इन shortcuts का अगर आप यूज करोगे ना Excel में तो आप माउस का यूज करना बिल्कुल भूल जाओगे। तो वीडियो पूरा एंड तक आपको जरूर देखना दोस्तों। और बस मेरी इस मेहनत के लिए मैं आपसे एक लाइक की उम्मीद करता हूं। और दोस्तों अगर आप नए हो हमारे इस चैनल पे और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जाइए, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए दोस्तों। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा जरूर देखें, तभी इस वीडियो का पूरा फायदा आपको मिलेगा। और मुझे उम्मीद है दोस्तों मेरी इस मेहनत के लिए आपने इस वीडियो को पहले ही लाइक कर दिया होगा। अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो के नीचे जाइए, लाइक बटन पे क्लिक करके आइए। तो बात करते हैं shortcut की नंबर वन की, जो कि है रेंज हाईलाइट करने के लिए। अगर आपसे बोला जाए कि आपको इतने कॉलम और इतने रो सेलेक्ट करने हैं तो इस तरह से आप करोगे तो बहुत टाइम लगेगा, हजारों में सेलेक्ट करने हो तो बहुत टाइम लगेगा। तो shortcut आप यूज कीजिए। आपको मान लीजिए यहां से लेके यहां तक कॉलम सेलेक्ट करनी है और नीचे मान लीजिए एक हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार रो सेलेक्ट करने हैं। तो बस आपको करना क्या है, जहां से सिलेक्शन चालू करना है ना उस सेल पे आपको क्लिक करना है, कीबोर्ड से दबाना है एफ फाइव, तो यहां पे गो टू की विंडो आ जाएगी। यहां इस सेल में जाना है, इस बॉक्स में जाना है, यहां जो लिखा उसको हटा दीजिए। सिलेक्शन आपको कहां तक लेके जाना है, कौन से कॉलम तक लेके जाना है, ई कॉलम तक। तो यहां पे आप टाइप कर दीजिए ई, केवल ई टाइप करना है। उसके बाद नीचे कितने रो चाहिए, सौ, दो सौ, हजार, दस हजार, जितने भी चाहिए। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे हंड्रेड रो लेता हूं, तो यहां पे बस आपको हंड्रेड टाइप कर देना है। अभी ओके नहीं करना, पहले कीबोर्ड से शिफ्ट की को दबा के रखिए, फिर ओके कर दीजिए। तो यहां पे देखिए रेंज सेलेक्ट हो गई है। अब यहां बॉर्डर लगाना है, कोई फॉर्मेट लगाना है, वो आप कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, यहां पे अगली जो shortcut की मैं बताना चाहूंगा आपको स्माइली की। अगर आपको Excel में स्माइली ऐड करना है तो बस कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिए ऑल्ट के साथ न्यूमेरिक कीपैड से वन, तो यहां पे जो है स्माइली आपके Excel सेल में इंसर्ट हो जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की, shortcut की नंबर थ्री की। हम माउस से भी डाटा को डिलीट कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा माउस, सॉरी कीबोर्ड काम नहीं करता है या बहुत बड़े डाटा में हम कुछ-कुछ एंट्रीज को माउस से चेक करते हैं, तो वहाँ पे माउस से भी आप एंट्रीज को डिलीट कर सकते हो, कीबोर्ड पे जाने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए मैंने डाटा सेलेक्ट किया, जैसे हम इसको पकड़ के नीचे ड्रैग करते हैं ना, ऐसे ही इसको पकड़ के आप ऊपर वापस ड्रैग कर दीजिए तो आपका डाटा डिलीट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कंट्रोल जेड करके मैंने इसको अंडू कर दिया है। अगली shortcut की है यहाँ पे फॉर्मेट सेल ओपन करने की, कंट्रोल वन आप दबाइए तो फॉर्मेट सेल की विंडो ओपन हो जाएगी।
अगली shortcut यहाँ पे है डाटा को हाइड करने के लिए। बहुत से लोग क्या करते हैं, डाटा को हाइड करने के लिए वाइट कलर लगा देते हैं। तो जैसे सीट का वाइट कलर है, बैकग्राउंड कलर, तो वाइट में वाइट मिल जाएगा तो वो दिखाई नहीं देगा। बट अगर हम यहाँ पे कोई हाईलाइट कलर लगा देते हैं तो वाइट दिखेगा, है ना। तो ये सही तरीका नहीं है डाटा को हाइड करने का। आप एक काम कीजिए, हाइड करने के लिए डाटा को कीबोर्ड से दबाइए कंट्रोल वन, तो यहाँ पे फॉर्मेट सेल ओपन हो गया। यहाँ पे कस्टम पे जाइए और यहाँ जनरल से इसको हटाइए और तीन बार सेमी कॉलन लगा दीजिए, तीन बार सेमी कॉलन ओके कर दीजिए। तो यहाँ डाटा है तो सही, बट ये आपको दिखाई नहीं देगा, बस ये ऊपर आपको फॉर्मूला बार में दिखाई देगा। अगर मैं यहाँ पे हाईलाइट कलर चेंज करता हूँ तो फिर भी ये डाटा आपका दिखाई नहीं देगा। तो प्रॉपर ये डाटा यहाँ इन सेल्स में से हाइड हो गया है। अगली shortcut की की हम बात करते हैं दोस्तों, अगर आपको कुछ भी चेक करना है कि प्रिंट प्रीव्यू में आएगा या नहीं आएगा, मतलब आपको प्रिंट निकालना है या प्रिंट प्रीव्यू चेक करना है, तो कीबोर्ड से आप दबाइए कंट्रोल एफ टू, तो यहाँ पे आप देखिए प्रिंट की सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं और जैसा पेज आपको यहाँ दिख रहा है ना, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही प्रिंट में आएगा। जो चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रही वो प्रिंट में नहीं आने वाली है। ठीक है दोस्तों, एस्केप की दबा के हम यहाँ से निकलते हैं बाहर। अब हम बात करते हैं Excel में एक मैजिक shortcut की, जो कि है फ्लैश फिल। यहाँ पे हम फ्लैश फिल का यूज करके देखते हैं। मान लीजिए मेरे पास ये कुछ नेम लिखे हुए हैं, मुझे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम अलग-अलग करना है, तो मैंने यहाँ सेल में टाइप किया राज, एंटर किया, मैंने एक ही नेम टाइप किया है, एंटर करके नीचे सेल में आ गए। अब फ्लैश फिल के लिए shortcut हम दबा देंगे कंट्रोल ई, कंट्रोल ई मैंने दबाया तो देखिए Excel कितना समझदार था, आपने यहाँ पे राज लिखा, मतलब इस सेल में अगला नेम लिखा, तो इसने सभी सेल्स में से आगे वाला फर्स्ट नेम निकाल के हमें लाके दे दिया है। अगर मैं यहाँ पे लास्ट नेम टाइप करता हूँ कुमार और फिर एंटर करके यहाँ पे दबाता हूँ कंट्रोल ई, तो Excel बहुत समझदार है, वो समझ गया कि आपने इस सेल में तो कुमार है ही नहीं, इस सेल में से कुमार लिया है। ठीक है, तो इस इन्हीं सेल्स में से लास्ट नेम निकाल के आपको दे दिए। अब मान लीजिए यहाँ पे फ़ोन नंबर है हमारे पास और इनमें कॉलिंग कोड लिखा हुआ है, नाइन वन नाइन वन लिखा हुआ है। जैसे कुछ ऑटोमेटिक कॉलिंग सॉफ्टवेयर होते हैं तो वहाँ पे हमें कॉलिंग कोड अगर बोला जाए कि कॉलिंग कोड हमें नहीं चाहिए, केवल फ़ोन नंबर हमें चाहिए, तो कॉलिंग कोड कैसे हटाओगे? या तो आप लेफ्ट फंक्शन का यूज़ कर सकते हो या फिर फ्लैश फिल का आप यूज़ कर लीजिए। देखिए अब तो यहाँ पे आपने टाइप किया फ़ोन नंबर, आप आगे वाला नाइन वन हटा के बाकी का नंबर टाइप कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया four five four four five, enter कर दिया, कंट्रोल ई दबाया तो फ्लैश फिल का मैजिक आप देखिए सभी नंबर्स में से आगे से नाइन वन हटा दिया। ठीक है, अब मैं यहाँ पे अगर टाइप करता हूँ आर, मैंने यहाँ पे जो नेम है फर्स्ट नेम इसका पहला लेटर टाइप किया है, फिर मैं कंट्रोल ई दबाता हूँ तो देखिए सभी नेम्स के फर्स्ट लेटर आ गए हैं। यहाँ पे फर्स्ट नेम लास्ट नेम अलग अलग है, अगर मैं इसको कंबाइन करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे लिखूंगा राज और फिर स्पेस देके कुमार, तो Excel समझदार है, वो समझ गया कि आपने इन दोनों सेल्स में से जो है इन नेम्स को कंबाइन किया, तो वो देखिए यहाँ पे अपना काम प्रॉपर सही तरीके से कर रहा है। तो ये फ्लैश फिल का मैजिक है जो आपके लिए बहुत काम आ सकता है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं।
अगली shortcut की जो कि एंटर से डाटा पेस्ट करना। बहुत सारे बिगनर्स होते हैं, उनको नहीं पता होता कि वो कॉपी करके पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we दबाते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने इसको कॉपी किया कंट्रोल सी से, अब मैं यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल we ना दबा के डायरेक्ट एंटर भी दबाऊंगा ना तो भी डाटा पेस्ट हो जाएगा। देखिए, तो डायरेक्ट एंटर से भी डाटा पेस्ट हो जाता है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की, जो कि बहुत ज़बरदस्त control plus enter. Control plus enter दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों को आता होगा, बट दोस्तों ये वीडियो मैंने ऐसा बनाया बेसिक टू एडवांस, तो अगर आपको ये चीज़ें आती हैं तो आप बिल्कुल भी वीडियो स्किप ना करें, पूरा जरूर देखें एंड तक एक बार। बहुत सारी एडवांस shortcut keys आपको मिलने वाली हैं जो आपके डेफिनेटली आपके Excel वर्क को फास्ट करेंगी, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एंटर से क्या होता है कि हम रेंज में, किसी भी रेंज में एक साथ बहुत सारी एंट्री कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे रेंज सेलेक्ट कर ली, मान लीजिए मैं मुझे इस रेंज में ओके फिल करना है, कुछ भी फिल करना है, तो मैंने यहाँ पे लिखा ओके, एंटर नहीं दबाना, कंट्रोल दबा के रखो फिर एंटर दबाओ। देखिए सारे सेल्स के अंदर ओके आ गया है। अगर मान लीजिए मैंने कंट्रोल दबा के यहाँ पे मल्टीपल रेंज सेलेक्ट कर ली, कंट्रोल दबा के मैंने इस तरह से अलग अलग रेंज सेलेक्ट कर ली, सभी रेंज के अंदर मेरे को ओके फिल करना है, तो आप ओके दबाइए, कंट्रोल दबा के फिर एंटर दबाइए, तो सभी रेंज के अंदर जो है ओके लिखोगे या कुछ भी लिखोगे वो आ जाएगा। अब इसका रियल एग्जाम्पल आप देखिए, यहाँ पे मेरे पास ये कुछ डाटा है स्टूडेंट्स का, यहाँ पे कुछ सेल्स ब्लैंक है, मतलब यहाँ पे मार्क्स की एंट्रीज नहीं की गई है। मान लीजिए ये स्टूडेंट एब्सेंस थे, तो हमें इन सेल्स में एब्सेंस लिखना है, नॉट अपीयर्ड लिखना है या एब्सेंस के लिए ए लिखना है, तो कैसे लिखेंगे? अभी तो ये थोड़े से सेल्स हैं, डाटा अगर हजारों में डाटा होता तो बहुत दिक्कत आ जाती। तो बस करना क्या होगा, डाटा को सिलेक्ट करना है, कीबोर्ड से दबाना है F5, तो यहाँ पे गो टू की विंडो आ जाएगी, स्पेशल पे जाइए और यहाँ ब्लैंक्स पे टिक लगा के ओके कर दीजिए, तो खाली सेल सारे सेलेक्ट हो गए हैं। अभी आपको बाहर क्लिक नहीं करना है, आपको लिखना है, अब लिखिए एब्सेंस लिखना है, नॉट अपीयर्ड लिखना है, ए लिखना है, तो मैंने यहाँ पे ए लिख दिया। अब आप कंट्रोल दबा के रखो, एंटर रखो, तो एंटर कर दीजिए, तो यहाँ देखिए हो गया ना मैजिक। तो ये कंट्रोल प्लस एंटर shortcut की है जिसका आप यूज कर सकते हो अपने वर्क में, और इसके लिए एक स्पेशल वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां से आप कंट्रोल प्लस एंटर का कंप्लीट यूज जो है वो आप सीख सकते हो दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं F4 की, अगली shortcut की। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे मैंने लगा दिया कोई फॉन्ट कलर है, तो अभी हमने जो लास्ट एक्शन Excel में परफॉर्म किया है वो है फॉन्ट कलर का। अगर मैं किसी भी सेल पे क्लिक करके कीबोर्ड से प्रेस करता हूं F4, तो वही आपका जो एक्शन है बार बार रिपीट हो जाएगा। तो F4 से आप एक्शन जो लास्ट एक्शन है उसको रिपीट कर सकते हो। मान लीजिए मैंने यहाँ से इसको बोल्ड कर दिया या फिर इस तरह से बोल्ड कर दिया। अब मैं इसी एक्शन को बार बार अलग अलग जगह परफॉर्म करना चाहता हूं, तो यहां सेलेक्ट किया, कीबोर्ड से दबाया F4 की, तो यहां पे देखिए बोल्ड हो गया, यहां पे देखिए बोल्ड हो गया। तो ये shortcut की बहुत काम आ जाती है कई बार F4 की, जिसे हम लास्ट एक्शन को रिपीट कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की की। मान लीजिए यहाँ पे मेरे पास ये एंट्रीज की हुई हैं, मुझे यहाँ पे यूनिक नेम चाहिए, इस लिस्ट के अंदर जो नेम टाइप कर रखे हैं ना, यूनिक नेम चाहिए, एक नेम बार बार आ रहा है, तो कीबोर्ड से आप प्रेस कर लीजिए, इसमें कहीं भी क्लिक करके, किसी भी सेल पे क्लिक करके ऑल्ट के साथ डाउन एरो, तो यहां पे देखिए Excel आपको अपने आप बता देगा कीबोर्ड, माउस और सीपीयू। कीबोर्ड, माउस और सीपीयू यहाँ पे जो है यूनिक एंट्रीज हैं। आप यहाँ क्लिक करोगे, ऑल्ट के साथ डाउन एरो आप दबाइए, तो यहाँ पे देखिए सीपीयू, कीबोर्ड, माउस, तो इस तरह से यहाँ पे Excel आपको अपने आप दिखा देगा कि इस रेंज के अंदर यूनिक एंट्रीज कौन-कौन सी हैं। दूसरी बात यह है कि मान लीजिए आप एंट्री करते हो ना और आपको जो एंट्री करनी है, जो नेम लेना है वो ऊपर वाले नेम्स में से ही लेना है, तो आप यहाँ खाली सेल पे क्लिक करके भी ऑल्ट के साथ डाउन एरो प्रेस करोगे ना तो ऊपर जो नेम्स हैं उन, उनके यूनिक नेम आपको मिल जाएंगे। अब, आ, कीबोर्ड से अप डाउन एरो यूज करके आप नेम सेलेक्ट करके एंटर दबा दीजिए तो एंट्री यहाँ पे हो जाएगी दोस्तों। इसके बाद अगली shortcut की की हम बात करते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ क्लिक किया और फिर हम स्क्रॉल करके इधर उधर चले गए। अब मुझे वहीं जाना है एक्टिव सेल पे, जिस सेल पे मैंने क्लिक करके रखा हुआ था। तो इसके लिए shortcut है कंट्रोल के साथ बैक स्पेस आप दबा दीजिए तो डायरेक्ट आप उसी सेल पे आ जाओगे जिस सेल पे आपने क्लिक कर रखा था। तो ये है एक्टिव सेल पे जाने के लिए shortcut. इसके बाद अगली shortcut की हम बात करते हैं टेम्परेचर। मान लीजिए डिग्री का सिंबल हमें लगाना है, मैंने लिखा 23। अब यहाँ पे मेरे को चाहिए डिग्री का सिंबल, तो आप इसके लिए क्या करोगे, कीबोर्ड से ऑल्ट की को दबा के रखना है और, और न्यूमेरिक कीबोर्ड से जल्दी से प्रेस करना है 0176। तो ऑल्ट की को मैंने दबाया 0176, तो यहाँ पे डिग्री का सिंबल आ जाएगा इस तरह से। अगली shortcut की हम बात करते हैं दोस्तों ऑटो फिल ऑप्शंस के लिए। मान लीजिए मैंने यहाँ पे कोई डेट एंटर की 111 इस तरह से, ये डेट मैंने एंटर कर दी और इसको पकड़ के मैंने ड्रैग कर दिया नीचे। अब यहाँ पे जो ये ऑटो फिल ऑप्शंस होते हैं हमें माउस से क्लिक करके ओपन करने पड़ते हैं, तो इसके लिए shortcut है। shortcut आप प्रेस करोगे alt shift F ten, alt shift F ten आप दबाओगे तो ये देखिए सारे, अ, ऑप्शंस जो हैं ओपन हो जाएंगे। अब माउस से सॉरी कीबोर्ड से आप अप डाउन एरो यूज़ कर सकते हो और एंटर कर दीजिए, जो भी आपको अप्लाई करना है तो वही आपका यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद अगली shortcut की है फ्रीज पेन की। अब यहाँ आप देखिए मेरे पास ये डाटा है, अगर इस डाटा में मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो हेडिंग्स भी ऊपर चली गई। मुझे हेडिंग्स को फ्रीज करना है तो आपने, अ, हेडिंग से नीचे वाले रो पे क्लिक कर देना है। अगर आपकी हेडिंग्स कई रो में लिखी हुई हैं तो आप नीचे वाले रो पे क्लिक कर दीजिए। मान लीजिए अगर 3 रो में हेडिंग्स हैं तो चौथी रो पे आप क्लिक करना है, तो इससे ऊपर की जो रो है वो हमें फ्रीज करनी है। तो अभी मेरे पास एक ही रो में हेडिंग्स है तो मैं यहाँ सेकंड रो पे क्लिक कर लेता हूं और इसके लिए कीबोर्ड से shortcut आप दबाओगे alt W F F, alt W F F आप दबा दीजिए। तो अब आप देखिए स्क्रॉल करके तो यहाँ पे जो हेडिंग्स हैं वो आपकी वहीं फ्रीज हैं और बाकी का डाटा मूव कर रहा है। अनफ्रीज करना है तो फिर से आपको दबाना होगा ऑल्ट डब्ल्यू एफ एफ। तो यहाँ आप देखिए ये जो हेडिंग्स है वो अनफ्रीज हो गई है, ऊपर नीचे डाटा के साथ स्क्रॉल करेगी। अब हम बात करते हैं अगली shortcut की कि अगर आपको डाटा में फिल्टर अप्लाई करना है तो इसके लिए shortcut की है कंट्रोल शिफ्ट एल आप दबा दीजिए तो ये देखिए फिल्टर अप्लाई हो गया है। अगर फिल्टर हटाना है तो कंट्रोल शिफ्ट एल आप दबा दीजिए दोबारा से, तो यहाँ से फिल्टर हट जाएगा। अब दोस्तों अगली shortcut की है यहाँ पे कि हम किसी भी सेल पे कोई भी कमेंट कैसे ऐड करेंगे। कमेंट हम कब ऐड करते हैं, मान लीजिए हमें किसी भी सेल पे कोई टिप्पणी देनी है, कोई नोटिस लिखना है, कोई इन्फॉर्मेशन लिखनी है, तो उस सेल पे क्लिक करके हम कीबोर्ड से प्रेस करेंगे शिफ्ट के साथ F2, तो यहाँ पे कमेंट बॉक्स ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो इस तरह से। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों अगली shortcut की की अगर हमें किसी सेल में कुछ लिखना है और मल्टीपल लाइंस में लिखना है एंटर कर करके, तो इसके लिए आप shortcut की यूज़ करोगे ऑल्ट के साथ एंटर। तो अभी मैं यहाँ पे अगर डायरेक्ट एंटर दबाऊंगा तो अगले सेल में आ जाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे फिर से एंट्री करते हैं, तो जब आपको एक ही सेल में नीचे जाना हो तो ऑल्ट दबा के रखो फिर एंटर आप दबाओ, इस तरह से ऑल्ट दबा के रखो फिर एंटर आप दबाओ, ठीक है। फाइनली एंटर करोगे तो एंट्री इस तरह से आपकी हो जाएगी। इसके बाद अगली shortcut की है दोस्तों ऑटो सम की। हमें अगर सम का फॉर्मूला इंस्टेंटली लगाना है तो सिंपल डायरेक्ट आप क्लिक करके जिस सेल में लगाना है ऑल्ट के साथ प्लस दबा दीजिए तो यहाँ पे सम का फॉर्मूला लग गया। तो ये सम आ गया यहाँ से लेके यहाँ तक। आप यहाँ क्लिक करोगे ऑल्ट के साथ प्लस दबाओगे तो यहाँ पे देखिए सम का फॉर्मूला ऑटोमेटिक लग जाता है। ये न्यूमेरिक वैल्यूज तक लगेगा। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा ना ऑल्ट के साथ प्लस, तो अपने आप देखिए सम के फॉर्मूला ने रेंज यहाँ से शुरू की है, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप फास्ट तरीके से सम का यूज कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों बॉर्डर लगाने के लिए हमें कहीं भी बॉर्डर लगाना होता है तो हम रेंज को सिलेक्ट करके कीबोर्ड से प्रेस करेंगे ऑल बॉर्डर लगाने के लिए alt H B A, alt H B A, तो यहाँ पे देखिए ऑल बॉर्डर लग जाएगा। अगर ये बॉर्डर आपको लगाना है आउटसाइड बॉर्डर, मान लीजिए आउटसाइड बॉर्डर आपको लगाना है तो इसके लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना होगा कंट्रोल शिफ्ट एंड का साइन, कंट्रोल शिफ्ट एंड का साइन आप दबाओगे तो ऑल बॉर्डर यहाँ पे लग जाएगा। ये देखिए बॉर्डर हटाना है तो आप रेंज को कर लीजिए सिलेक्ट, और बॉर्डर हटाने के लिए आपको दबाना होगा कंट्रोल शिफ्ट और अंडरस्कोर का निशान कीबोर्ड से, तो ये बॉर्डर हट जाएगा। उसी तरह से आप इस बॉर्डर को भी हटा सकते हो, ठीक है दोस्तों। इसके बाद यहाँ पे मैं आपसे बात करता हूँ F2 की की, जो कि शायद आप सबको पता ही होगी, बट मैं कुछ अलग यहाँ पे बताने वाला हूँ। आपको किसी भी सेल में कोई एडिट करना है तो उसके लिए या तो आप डबल क्लिक करते हो या फिर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो F2। F2 आपने दबाया यहाँ पे तो इस तरह से सेल के अंदर कर्सर आ गया, ठीक है। तो ये तो सबको पता है, बट अगर हमें इस सेल के अंदर जो लिखा हुआ है इसमें आगे जाना है फ्रंट पे, तो होम की आप दबा दीजिए कीबोर्ड से, होम की दबाओगे तो आगे आगे, ये देखिए कर्सर आगे आ गया, और एंड की दबाओगे तो पीछे जो कर्सर है वो चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की की एस्केप की। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं, मैं डबल क्लिक करके तो यहाँ पे एडिट कर सकता हूँ, ठीक है, बट अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके मैंने एंट्री को दूसरी कर दी, मैंने मान लीजिए यहाँ पे माउस लिखने के लिए कोशिश की और अब मुझे ये एंट्री जो है बीच में कैंसिल करनी है, मुझे पहले वाली एंट्री लानी है, तो एस्केप की आप दबा दीजिए तो जो एंट्री आपने किया वो आपकी क्लियर हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की की, जो कि है स्ट्रिक थ्रो। जैसे मैंने यहाँ पे कोई प्राइस लिखा, ठीक है, और यहाँ पे मान लीजिए मैंने इसका प्राइस लिख दिया 599 और यहाँ पे मेरे को स्ट्रिक थ्रो लगानी है, तो इसके लिए आप सिंपल कीबोर्ड से कंट्रोल फाइव दबाइए, कंट्रोल फाइव, तो यहाँ देखिए इस पे बीच में क्रॉस लाइन आ गई है कि ये जो लिखा हुआ है नंबर या जो भी है ये अब अवेलेबल नहीं है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं मूव विद इन डेटा। डेटा में मूव करने के लिए shortcut की क्या होगी, मैं ये जो फॉर्मूला है ना इसको नीचे कॉपी कर देता हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पे मान लीजिए मेरा क्लिक यहाँ पे है, मुझे इसमें सबसे नीचे वाली डाटा एंट्री पे जाना है, तो इसके लिए कीबोर्ड से आप क्या करोगे, कंट्रोल डाउन एरो दबाइए, सबसे नीचे आ गए। अगर आपको इधर जाना है तो कंट्रोल राइट एरो दबाइए तो इधर आ गए, ऊपर जाना है कंट्रोल अप एरो दबाइए तो इधर आ गए। तो ऐसे आप shortcut से जो है अपने डाटा के अंदर मूव कर सकते हो। यहाँ पे हो आपको लास्ट कॉलम पे जाना है तो कंट्रोल राइट एरो आप दबा दीजिए, तो इस तरह से आप डाटा के अंदर मूव कर सकते हो। बात करते हैं अगली shortcut की जो कि है डाटा सिलेक्शन के लिए। आपने यहाँ पे क्लिक किया, अगर इन कॉलम नीचे तक पूरा सेलेक्ट करना है तो आप कीबोर्ड से प्रेस करोगे कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो तो पूरा कॉलम नीचे तक सिलेक्ट हो जाएगा। इसी तरह से ये पूरा इस तरह से सिलेक्ट करना है, इस तरह से, तो आप यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल शिफ्ट राइट एरो दबाइए तो ये इस तरह से सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपने यहाँ बीच में क्लिक किया हुआ है, अगर ये ऊपर तक आपको सिलेक्ट करना है, केवल ऊपर तक, नीचे का नहीं करना, तो आप क्या करोगे, तो कंट्रोल शिफ्ट अप की, तो इस तरह से ऊपर का जो डाटा है वो हो जाएगा सिलेक्ट आपका। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप डाटा को सिलेक्ट कर सकते हो। मान लीजिए आपने यहाँ क्लिक किया, आपको इसे नीचे का डाटा सिलेक्ट करना है तो आप क्या करोगे, control shift down arrow press कर दीजिए तो ये नीचे का डाटा सिलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अब हम बात करते हैं यहाँ पे कॉलम को सिलेक्ट करने की। अगर मुझे कोई भी कॉलम या कोई भी रो सिलेक्ट करना है तो वो हम कैसे करेंगे। कॉलम सेलेक्ट करने के लिए आपको करना क्या होगा, किसी भी कॉलम में आपने क्लिक कर रखा है, कंट्रोल के साथ स्पेस दबा दीजिए, पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। बात करते हैं अगली shortcut की कि अगर हमें कोई रो सेलेक्ट करना है तो आप इसके लिए शिफ्ट के साथ स्पेस दबा दीजिए तो रो सेलेक्ट हो जाएगी। ठीक है, अब हम बात करते हैं हमें कोई अगली shortcut की कि कोई नया रो या कोई नया कॉलम ऐड करना है तो आप क्या करोगे, सिंपल क्लिक करके कंट्रोल के साथ प्लस दबाओगे, कंट्रोल के साथ प्लस दबाओगे तो यहाँ पे ये विंडो आ जाएगी जहाँ पे आपने क्लिक किया हुआ है, यहाँ पे आपको पूरी रो ऐड करनी है, पूरा कॉलम ऐड करना है, क्या ऐड करना है। तो मान लीजिए रो ऐड करनी है तो एंटायर रो पे क्लिक करके ओके कर दीजिए तो यहाँ पे रो ऐड हो गई है। सेम उसी तरह से आप कॉलम ऐड कर सकते हो। आपने कहीं क्लिक किया, कंट्रोल के साथ प्लस दबाया और यहाँ पे आप एंटायर कॉलम पे क्लिक करके ओके कर दीजिए तो ये कॉलम ऐड हो गया इस तरह से। अब हम बात करते हैं अगली shortcut की की रो कॉलम डिलीट करने के लिए। तो इसके लिए आपको प्रेस करना होगा कंट्रोल माइनस, कंट्रोल माइनस आप दबाइए तो यहाँ पे डिलीट के लिए पॉपअप पॉपअप आ गया है। मान लीजिए कॉलम आपको डिलीट करना है तो आप क्या करोगे, डिलीट एंटायर कॉलम ओके कर दीजिए, कॉलम डिलीट हो गया। इसी तरह से मान लीजिए रो आपको डिलीट करना है तो क्लिक करके कंट्रोल के साथ माइनस आप दबाइए तो यहाँ पे एंटायर रो पे क्लिक करके ओके कर दीजिए तो ये आपका रो डिलीट हो गया। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अब हम बात करते हैं आ, रो कॉलम हाइड करने की। अगर आपको कोई भी कॉलम हाइड करना, मान लीजिए क्वांटिटी का कॉलम हाइड करना, तो इसमें क्लिक करके कीबोर्ड से आप दबाइए कंट्रोल जीरो तो ये कॉलम हाइड हो जाएगा आपका। अगर ये कॉलम आपको फिर से शो कराना है तो इसके लिए आपको दबाना होगा alt O C U, alt O C U, तो ये कॉलम आपका फिर से शो हो जाएगा। अगर आपको बहुत सारे जो कॉलम है वो हाइड कर दें तो सेम ऐसे ही होगा, सेलेक्ट करके और आप कीबोर्ड से प्रेस कर दीजिए कंट्रोल जीरो तो ये आपके हाइड हो गया। दोबारा शो कराना है, अगर आप कहीं और क्लिक कर देते हो तो ये shortcut काम नहीं करेगा। अगर आप कहीं और क्लिक कर देते हो तो आपको वो दोनों कॉलम सेलेक्ट करने पड़ेंगे जिनके बीच में कॉलम हाइड है। तो मैंने दोनों को सेलेक्ट कर लिया, कीबोर्ड से आपको दबाना होगा ऑल्ट O C U, alt O C U, तो यहाँ पे देखिए जो बीच में जो कॉलम थे वो आपके शो हो गए हैं फिर से। अब बात करते हैं अगली shortcut की की। अगर आपको इसी तरह कोई रो हाइड करनी है तो आप करोगे क्या, क्लिक करके कंट्रोल के साथ आप दबाइए 9 की ये वाली ब्रैकेट, तो आपकी जो रो है वो हाइड हो जाएगी। अनहाइड करने के लिए क्या करना होगा आपको, फिर से मतलब आपको वो रो सेलेक्ट करनी है जिनके बीच में रो हाइड की है। सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है रो को अनहाइड करने के लिए control shift nine, control shift nine press करोगे तो ये जो है जो रो हाइड की है आपने वो आपकी अनहाइड हो जाएगी दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की। मान लीजिए आप यहाँ पे कोई एंट्री कर रहे हो, मैंने यहाँ पे लिखा माउस, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पे आपको इन तीनों सेल्स के अंदर ऊपर वाली ही एंट्री चाहिए ये वाली, तो आप ऊपर वाली एंट्री नीचे फिल कर सकते हो, कंट्रोल डी आप दबाइए तो ये देखिए ऊपर वाली सेम एंट्री नीचे फिल हो गई है। इसी तरह से अगर आपको कोई भी एंट्री राइट में फिल करनी है, सेम एंट्री राइट में, तो आप सेलेक्ट करके कंट्रोल आर दबा दीजिए, तो यहाँ देखिए ये सेम एंट्री राइट में फिल हो गई है, बट यहाँ पे फॉर्मुलाज हैं इसलिए यहाँ पे अमाउंट चेंज हो गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे कंट्रोल सी करके मैंने इनको पेस्ट कर दिया, कंट्रोल वी, ठीक है। अब यही नेम मेरे को राइट में फिल करने है तो आप कंट्रोल आर दबा दीजिए, रेंज सेलेक्ट करके कंट्रोल आर, तो देखिए सेम नेम इधर भी जो है आ गए हैं, ठीक है दोस्तों। आगे हम बात करते हैं नई सीट ऐड करने की। यहाँ पे अभी देखिए यहाँ पे एक से लेके और पाँच तक सीट ऐड है। अगर मेरे को नई सीट ऐड करनी है तो आपको कीबोर्ड से प्रेस करना होगा शिफ्ट के साथ F eleven, shift F eleven press करोगे तो यहाँ पे देखिए नई सीट्स ऐड हो रही हैं, ठीक है। अगर आपको करना क्या है कि नेक्स्ट सीट पे जाना है, मान लीजिए मैं पहली सीट पे हूँ, सीट वन पे, और मेरे को नेक्स्ट सीट पे जाना है, तो इसके लिए मैं करूँगा क्या, कंट्रोल के साथ पेज डाउन, कंट्रोल के साथ पेज डाउन दबाऊंगा तो ये देखिए हम अगली सीट पे जा रहे हैं। बात करते हैं अगली shortcut की की अगर हमें प्रीवियस सीट पे वापस जाना है तो कंट्रोल के साथ पेज अप आप दबाओगे तो ये देखिए प्रीवियस सीट पे हम वापस आ रहे हैं। अगली shortcut की है स्क्रीन को डाउन स्क्रॉल करने के लिए। इसके लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना होगा पेज डाउन, तो ये स्क्रीन जो है नीचे स्क्रॉल हो जाएगी इस तरह से। वापस आपको ऊपर जाना है तो आप पेज अप दबाइए तो इस तरह से जो है स्क्रीन आप ऊपर नीचे स्क्रॉल कर सकते हो। अगली shortcut की हम बात करते हैं कि ऊपर नीचे तो स्क्रॉल कर लिया, लेफ्ट राइट में करना होगा तो इसके लिए क्या करोगे, अगर आपको राइट में जाना है, राइट में स्क्रॉल करना है तो ऑल्ट के साथ आप पेज, ऑल्ट के साथ पेज डाउन, तो ये देखिए स्क्रीन जो है राइट में शिफ्ट हो जाएगी। अगर आपको फिर से लेफ्ट में जाना है तो इसके लिए अगली shortcut की है ऑल्ट पेज अप, तो इस तरह से आप स्क्रीन को left right top bottom shift कर सकते हो। अगली shortcut की यहाँ पे है रिबन को शो हाइड करना, कंट्रोल F1 आप दबाओगे तो यहाँ पे जो रिबन है वो शो हाइड हो जाएगा कंट्रोल F1 दबाने से, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं क्लोज विंडो। अगर आप कीबोर्ड से प्रेस करते हो कंट्रोल के साथ F4 तो ये विंडो आपकी क्लोज हो जाएगी। ये सेव करने के लिए पूछ रहा आपको सेव करना है नहीं करना, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं अगली shortcut की की मिनिमाइज वर्कबुक। अगर आपको ये वर्कबुक मिनिमाइज करनी है तो इसके लिए आपको कीबोर्ड से प्रेस करना होगा control F nine. Control F nine आप प्रेस करोगे तो ये देखिए विंडो मिनिमाइज हो गई है वो वाली, ठीक है। अगर आपको मैक्सिमाइज करनी है तो आप कंट्रोल के साथ F10 प्रेस कर लीजिए तो ये देखिए विंडो छोटी बड़ी हो जाएगी इस तरह से, कंट्रोल F10, ठीक है दोस्तों, बात करते हैं अगली shortcut की की। अगली shortcut की है दोस्तों चार्ट्स क्रिएट करने के लिए आपको बस डाटा करना होगा सिलेक्ट और कीबोर्ड से प्रेस कर देना है F11। F11 प्रेस करोगे तो चार्ट ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं करंट डेट और करंट टाइम की। अगर आपको करंट डेट और टाइम ऐड करना होगा तो इसके लिए कीबोर्ड से सिंपल प्रेस करना है कंट्रोल सेमी कॉलन, तो यहाँ पे डेट आ जाएगी। अगर आपको इसी सेल में टाइम भी चाहिए तो स्पेस देके कंट्रोल शिफ्ट सेमी कॉलन आप दबा दीजिए, टाइम आ जाएगा। अगर आपको केवल टाइम ऐड करना है तो कंट्रोल शिफ्ट सेमी कॉलन आप दबाइए तो यहाँ पे टाइम आ जाएगा। अगली shortcut की हम बात करते हैं ऑल्ट एफ इलेवन। अगर आप कोई विजुअल बेसिक की कोडिंग टाइप करते हो तो उसके लिए जो कोडिंग हम टाइप करते हैं वो यहाँ करते हैं, सारा काम यहाँ होता है विजुअल बेसिक के अंदर। इसको आप बंद कर दीजिए। तो इस तरह से दोस्तों ये shortcuts हैं जो आपके काम आ सकती हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी shortcuts आप एक बार प्रैक्टिस करके देखिए और ये सारी जो फाइल है Excel की फाइल आपको प्रैक्टिस के लिए मिल जाएगी जिसमें सारी shortcut keys लिखी हुई हैं। तो ये आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिए दोस्तों। बस आपसे यही कहूँगा, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जाइए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके बताइए कैसा लगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।